आशकार विद्यारतियों, हम पढ़ रहे हैं करदन्त में पूर्व करदन्त को अब देखिए पूर्व करदन्त में सबसे पहले जो हम पढ़ेंगे, वो कौँसे प्रत्थे पढ़ेंगे? रवल और त्रिच तो रवल और त्रिच जो प्रत्ते हैं देखिए उनके लिए एक सुत्र है रवल त्रिचव और रवल त्रिचव क्या कहता है कि देखिए इसका आर्थ है दातु से करता मैं रवल और त्रिच प्रत्य होते हैं क्या विद्ध्यार्थी हो दातु से करता आर्थ में रवल और त्रिच प्रत्य होते है अब देखिए डबुल है तो इस रडांक की संगय हो जाएगी लाकी हो जाएगी त्रिच है तो चा की संगय हो जाएगी अब देखिए आप इसका एक स्क्रीन सॉट ले ले इसी में एक दूसरा सुत्र है विद्ध्यार्थियो योवोर नाकव योवोर नाकव ये सुत्र है विद्ध्यार्थियो इस कार्थ है यो और बू को अन और अक आदेश होते हैं आपको ये ध्यार रखना है कि जो हमारा प्रत्य चल रहा है विद्ध्यार्थियो उस प्रत्य का हमको अवस्य ध्यार्थियो कि उस प्रत्य को करने वाला सुत्र कौन सा है उस सब्द में कौन सा प्रत्य लग रहा है अब आपके लिए सब्द जो आते हैं उनकी मैं सिद्धी करा रहा हूँ अब देखो विद्ध्यारतियो के आपके लिए एक सब्द आएगा कारक कारक आपके लिए पूछेगा कि पूर्व करदंत का है किसका है आप से सरफ सब्द देदेगा कारक आपको सिद्धी करने है अब देखें कारक जो है आपको क्या करना है आप सबसे पहले लिखेंगे किरीधातु और आप लिएएंगे अड़ावूल प्रत्य और सूत लगा देंगे आपका अड़ावूल तरिचव शूत्र से आपको लभूल प्रत्य अगम थीक है दे आती हो क्या लिख़देंगे आप सुत्र से लभूल प्रत्य अगम आप देखें ला की हलंत्यम से संग्या हो जाएगे अड़ा की चोटू से आप क्या करेंगे करीफ लच यह बूर है जाएगा और सुत्र लग जाएगा आपका आप लिखेंगे देखिए हालान्त्यम सुत्र से लाकी इतसंग्या हुआ चुटू सुत्र से इसको अड़ा नहीं लिखें तो हम ऐसे लिख सकते हैं अड़कार की इतसंग्या तथा तस्यलो पहा सुत्र से क्या लिखेंगे उद्यार दे तथा तस्यलो पहा सुत्र से लाकार वा अड़कार लो क्या लिख देंगे लगकार और अड़कार का लोब अब देखिए ये हैं अड़ा का लोब हुआ है तो आप इसको क्या करेंगे इस का को ब्रद्धी कर लेंगे कार हो जाएगा और भू है और सूत्र लग जाएगा विद्यार थिवापका अचोर निती से आप लखेंगे अचोर निती सूत्र से ब्रद्धी करने पर आपको सरफ सब्दों की सिद्धिया करने हैं कोई आपसे ये नहीं पुछेगा कि ये सूत्र क्यों लगाए क्योंकि अचोर निती क्यों लगाते हैं क्योंकि इसमें से रणा का लोब हुआ है अब देखिए फिर इसको भू को अक्कल लेंगे आपने अभी सुत्र पढ़ा था कौन सा था योगोर नाकव सुत्र से योगो अक्क आदेश यहलंत नहीं है विद्धारतियों यह पूरा है क्या लिखेंगे योगोर नाकव सुत्र से योगो भू आदेश और फिर इसको आप जोड़ देंगे यह बन जाए कारत आप लिख देंगे अज्जेनम परेण संयोज्यम से संयोग और बेवक्ति कारे कर देंगे आप लिख देंगे कार कहा और यहां लिख देंगे विद्धारतियों ऐसे मानलो दूसरी इस्तिती ऐसे लिख सकते हम स्वादी कारे करने पर रोब सिद्धा इसका आप एक स्क्रीन सोट ले लें विद्धारती हूँ अब देखिए इसमें जो दूसरा सब्द है किया दिख दूसरी इसर्द्धम कुछ ले भूजिए कि अविव अब दूसरा इस जविडिए तो further अगला जो सब्द बनाना है आपको कौन सा बनाना है करता है तो करता है जब है तो आप इसमें लगाएंगे तुरिच परत्ते आप लिखेंगे विद्धियार्टियो कि रवल तुरिचव सूत्र से तुरिच परत्ते आगाम फिर देखिए यह जो तुरिच है इस तुरिच को हरंत्यम सूत्र से चाकी इत्संग्या वह तस्यू पह सूत्र से चकार का लोग यह है विद्धियार्टियो अब उसकी बाद देखिए इसकी आर्धातु संग्या करेंगे हम क्री प्लस तुरिच और सुत्र लगा देंगे आर्ध द्धातु कम से सह से त्रिच की आर्ध द्धातु संग्या क्या लिख देंगे आर्धातु संग्या क्योंकि देखिए चाईस में से चाका लूप हो गया लेकिन फिर भी हम इसको क्या बोलेंगे त्रिच ही बोलेंगे अब देखिए फिर आप इसको क्या कर लेंगे गुण कर लेंगे और ये त्रिच है और आप सुत्र लगा देंगे सार्व धातु कार्ध धातु कयोह से सुत्र से रिकार्व रीको और गुण करने पर थिर इसको जोड देंगे विद्ध हर्त्यूं ये बन जयागा आ ऐसे कर्त्री आप लिख देंगे संयूग करने पर है और जब आप इसको बनाएंगे आप लिख करिता और आप लिख देंगे बिवक्तीकार कर्ने पर अब अब इसका एक स्क्रीन सोट ले ले अब देखिए विद्यारती हो आपके इस वेपर में कारकों ब्याख्या भी है तो कारक क्या है आपको सरल बढ़ते हैं क्यों पढ़ते हैं कि 20 नम्मर का हमारे ये टॉपिक हो जाएगा और 15 नम्मर का काप आप 20 नम्मर का होगा तो अब उसमें कुछ भी नहीं छोड़ा है कारक प्रकरने में वैसे ही बता रहा हूँ जैसे आप क्या पढ़ पाएं उसको उसमें कोई भी सिद्धी नहीं करनी है विद्ध्यार्थियो जैसे मान के चलिए एक सुत्र आ गया आपकी परिच्छा में मान लेजे यह है सह युक्ते अप्रधाने यह सुत्र आ गया थे हो ठीक है जब आप इसका अर्थ पढ़ते हैं तो अप्रिच्छा में मान लो यह सुत्र आपकी व्याख्या के लिए आ जाता है तो आप क्या लिखेंगे आप लिखेंगे सह के यूग में अप्रधान करता में त्रतिया बिवक्ती होती है ठीक है विद्धारती हो यह प्रिवासा आप सबने पड़ी हुई है कि सह के यूग में त्रतिया बिवक्ती होती है अब आप लिखेंगे जैसे रामेण सह सीता गच्चती सीता बनम गच्चती ऐसे माल लेते हैं कोई भी बाग के जो आप से आता है आप वह लिख सकते हैं सरल से सरल यह बाग के लिख दया आप लिखेंगे इस उदाहरण में राम अप प्रधान करता है अतह प्रक्रत सूत्र से राम में त्रतिया बिवक्ती है यह वद्ध्यार्तियों आपको यह धिया रखना है कि इस से ज़्यादा आपको कुछ भी नहीं रखना है अगर आप लिखोगे तो आपका समय भी खराब होगा और उसका कोई भी ओज़त्त नहीं होगा कोई भी सूत्र होज़ता है जैसे मान के चलिए कोई भी ले लें आप सूत्र और सूत्र में उसका अर्थ लिखेंगे अर्थ लिखेंगे अर्थ लिखने के बाद फिर उसका उधारन लिखेंगे और फिर आप उसमें यह बता देंगे कि इस उधारण में चतुर्थी किस कारण से हुई है ठेक विद्यारते हो जब आप यह इस प्रकार से बता देंगे आपको पूरे अंक मिल जाएंगे आपको कारक का कोई भी सुत्र नहीं छोड़ना है और अगर फिर भी आपको कोई परिशानी आ रही है तो आपको क्या करना ह कि दुतिया तिर्थिया और चतुर्थी यह जो तीन विवक्तिया इनको अच्छी तेरह से कर लें तो इन में से आपको दुतीन सुत्र चार सुत्र मिल जाएंगे और आपको इसी प्रकार से करना है मान लिजे दूसरा सुत्र है करमणी दुतिया आ गया मान लिजे तो करमण इस उधारण में पुस्तक कर्म है इसलिए प्रक्रसूत्र से दुतिया बेवक्ति हो जाती है आप माल लेजिए और कोई उधारण ले लें कैसे जैसे बालक को लड़ू अच्छा लगता है तो आप लिखेंगे बालकाय मोदकम रोचते तो आप लिखेंगे रुच धातू के प्रियोग में जिसको अच्छा लगे उसमें चतुर्थी विवक्ति होती है जैसे बालकाय मोदकम रोदते इस उधारण में बालक को लड़ू अच्छा लगता है इसलिए बालक में चतुर्थी विवक्ति है तो इस तरीके जब लिख दे है पूरुकरदंत का नहीं है कहीं आप यह समझ लें कि यह पूरुकरदंत का है कारक प्रक्रण को अच्छी तरह से तयार कर लें एक निवन्द बेदानाम महत्वम बेदो अखिलो धर्म मूलम कोई भी हो को मिला के बेद पर हो जो भी आ जाए बिसे आपको बदल के आ सकता ह है आप मालो कोई भी आ जाए बेदान गानाम महत्वम अभेलो बेदो अखिलो धर्म मूलम कुछ भी आए आपको पूरा निवन्द लिख देना है क्वेश्चन है आपको इसमस्या आ रही थी कि कहा है तो संस्क्रत बाई अनिल चौधरी के नाम से आपको क्वेश्चन मेरे उस पर मिल जाएंगे तेलिगराम पर और टेलिगराम पर मिल जाएंगे फिर भी अगर कोई दिक्कत होती है तो फै मैं उन प्रस्णों को फेश्व बुक पर डाल दूँगा क्योंकि उसमें भी मेरा एकाउंट बना हुआ है अनिल चौधरी के नाम से तो आपको उस पर मिल जाएंगे ठीक है बिद्यार थी हो